नमस्कार मैं हूं मुक्ता सिंग और आप देख रहे हैं श्रेष्ट भारत ये प्रधानमंत्री नरिंद्र मोदी का कॉन्फिजनसी है जो उन्होंने 17 लोगसभा के आखरी दिन एलान किया कि NDA एक बार फिर सरकार बनाने जा रही है और वो तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री बनने जा रहे है PM नरिंद्र मोदी के बास ये विश्वास उनकी खासियतों से आता है PM मोदी की 10 ऐसी खासियत है जो उन्हें दूसरे राजनेताओं से अलग कर एक स्टेट्समैन बनाती है मोदी की इन्ही 10 खासियतों के बारे में आज हम बात करेंगे PM मोदी की सबसे पहली खासियत उनका धैरे है PM मोधी हर काम को धहरे से करते हैं उन्हें पता है कि सही वक्त पर कदम उठाने से ही सफलता मिलती है आती उत्सामे या परिशान होकर कोई कदम उठा लेने से नुकसान हो सकता है और इस धहरे की वज़े से नरेंद्र मोधी ना किवल देश विदेश में बैठे के अपने विरोधियों को दश्कों प्रांदोलन और CAA मोदी के धैरे को दर्शाते हैं। PM मोदी की दूसरी खास बात ये है कि 73 साल के होने के बावजूद वो नई तकनीक सीखने की कोशिश करते रहते हैं। मोदी सरकार ने Digital India और Startup India जैसे पहलों की शुरुबात की जिसने भारत में Digital Kranty ला दी। आज UPI दुनिया का सबसे सुरक्षित और आसान पेमिंट सिस्टम बन गया है। PM मोदी के टेक सेवी होने का ही नतीज़ा है कि आज देश में दरजनों, फिन टेक कंपनीज खड़ी हो गई हैं। रक्षा छेत्र में उन हत्यारों और उपकर्णों का उत्पादन भारत में ही हो रहा है जिनकी 10 साल पहले कलपना करना भी शायद संभव नहीं था। PM मोदी की जनता की नफस पर जबर्दस पकड़ है। दरसल PM मोदी लंबे समय तक RSS के प्रचारक रहे हैं और उन्होंने देश के हर कोने को देखा है और वो लोगों से जुड़ी परिशानियों को समझते भी हैं। PM मोदी आज भी आम जनता से जुड़े रहने के लिए अलग-अलग माध्यमों का इस्तमाल करते हैं। सोशल मीडिया पर वो हैं ही, रेडियो के जरीए भी वो मन की बात करते हैं। दरसल ये मोदी के मन की बात का कारिकरम नहीं बलकि जनता के मन की बात समझने की तरकीब है। इसी तरह परिक्षापे चर्चा जैसे कारिक्रमों से वो बच्चों के बीच अपनी पैठ बनाते हैं जो भविश्य का मतदाता होगा महिला वोटर्स पर भी मोदी की जबरदस पकड़ है और बड़ी संख्या में महिलाएं मोदी को वोट करती है अब इसकी कई वज़े हैं लेकिन उसमें उज्वला योजना, मुफ्त राशन, शोचाले निर्मार बेहत खास हैं अब चौथी बाद जो पीएम मोदी को खास बनाती है वो है उनके बड़े फैसले लेने की काबलियत नोट बंदी, सर्जिकल स्ट्राइक, एर स्ट्राइक, पश्यमी देशों के सामने नहीं जुकना ऐसे तमाम फैसले हैं जो बाकी प्रधान मंत्री लेने में जरूर है चकते लेकिन पीएम मोदी ने बेखौफ और पूरी जिम्मदारी के साथ ये फैसले लिए और देश को आगे बढ़ाया मोदी कड़े फैसले लेने से हिचके चाते नहीं है अब पाकिस्तान पर हमला करना इसकी सबसे बड़ी मिसाल है पाकिस्तान भारत में आतंकी हमले कराता और फिर न्यूक्लियर बाम होने की धमकी भी दे देता उड़ी में जब हमला हुआ तब भी पाकिस्तान यही ब्लैकमेलिंग कर रहा था लेकिन मोदी ने सर्जिकल स्ट्राइक का फैसला किया इसी तरह से पुलवामा के बाद बालकोट एस्ट्राइक की गई और जब पाकिस्तान ने अबिनंदन को पकड़ लिया तो भारती फोज ने पाकिस्तान पर हमला करने की पूरी तैयारी कर ली थी और आखिरकार पाकिस्तान को पीछे हटना पड़ा पीम मोदी की पांचवी खासियत ये है कि वो आपदा में भी अवसर खोज लेते हैं साल 2014 में जब वो पहली बार प्रधान मंत्री बने तो उन्हें विदेश नीती के बारे में कुछ पता नहीं था लेकिन मोदी ने इसी कमजोरी को अपना सबसे बड़ा हथियार बनाया और आज पूरी दुनिया के लीडर्स मोदी के मुरीद है खास दोर पर अरब देश जो हमेशा भारत से दूरी बना कर रखते थे वो आज की तारीक में भारत के सबसे बड़े दोस्त है इसकी मिसाल हाल में ही तब सामने आई जब कतर ने फांसी के सजा पाए हमारे आठ पूरुस नौ सैनिकों को रेहा कर दिया अब ये भी मोदी सरकार के लिए किसी आपदा से कम नहीं था लेकिन यहाँ पर उन्हें रेहा करके मोदी ने अफसर बनाया और पूरे देश और दुनिया में मोदी का डंका बज रहा है पीएम मोदी की छटी खासियत ये है कि वो लोगों को जोड़े रखते हैं मोदी ने सब मंत्रियों को टागेट दिये और उनसे वो टागेट अचीव कराने के लिए महनत भी कराई जो मंत्री मोदी की कसोटी पर खरे नहीं उतर पाए उन्हें मंत्री मंडल के बाहर का रास्ता भी दिखा दिया गया अब बावजूद इसके कोई मोदी के विरोध में खड़ा नहीं हुआ हाल में ही मद्रप्रदेश, छत्तिसगड़ और आजिस्थान में मुख्यमंत्री के पदों से हटा आए गए सीनियर लीडर्स ने मोदी का कोई विरोध नहीं किया दूसरी और कॉंग्रिस की हालत देख लें, जिसके बड़े-बड़े लीडर्स दल बदल कर भाजपा में शामिल हो रहे हैं मोदी को अपना कुनबाई खटा जोड़ कर रखने की कला भी आती है, जो उन्हें दूसरे नेताओं से अलग करती है अब मोदी के साथवी खास बात ये है कि वो दूर की सोचते हैं, बाच चाहे पार्टी की हो या देश की मोदी कहते हैं कि साल 2047 तक भारत एक विक्सित देश बन जाएगा मोदी के इस दावे की तस्दीक दुनिया भर की एजिंसीज भी करती हैं, जो अर्थविवस्ता पर निगाह रखती हैं अपने तीसरे टर्म में वो कड़े फैसले लेने और भारत को दुनिया की तीसरी अर्थविवस्ता बनाने की बाद कह रहे हैं पीम मोदी ने कुर्सी समालने के बाद जो जो बोला है वो पूरा किया है लेहाज़ा जनता का विश्वास मोदी पर बहुत जादा है और यही उन्हें एक विशनरी लीडर बनाता है मोदी की आठवी विशेषता ये है कि उनकी छवी एक बेदाग नेता की है जिस पर कोई दाग नहीं लगा है अगर इस कैटेगरी में देखें तो नवीन पतनाय को छोड़ कर कोई ऐसा नेता नहीं है जिस पर कोई न कोई दाग न लगा हो PM मोदी का परिवार एक मध्यम वर्ख परिवार की तरह से जीवन काड़ता है मोदी की खुद की छवी तो साफ है ही उनके परिवार के किसी भी सदस्य पर आज तक भ्रष्टाचार का कोई आरोप नहीं लगा है वो 13 साल तक गुजरात के मुख्यमंत्री रहे और 10 साल से देश के PM है लेकिन परिश्टाचार का एक भी आरोप मोदी पर नहीं लगा है अब उनकी नौवी खासियत उनका शासन और राजनीती का लंबा अनुभव है मोदी को 23 साल का प्रशासने का अनुभव है किसी राजनीता के लिए ये बहुत लंबा समय है उन्होंने अपने लंबे अनुभव से ही सीखा है कि राश्रवाद और हिंदुत्व के नारों से ही जनता उनके साथ नहीं चुड़ी रहेगी उसके कल्यान के लिए ठोस प्रबंद करने होंगे पीम मोदी ने लाल फिता शाही और नौकर शाही की एक बड़ी बाधा को भी धीरे धीरे ही सही खत्म करने के दिशा में कदम उठाए उन्होंने नौकर शाही से दो-दो हाथ नहीं किया बलकि उन्हें साधने की कोशिश की और अब आखिरी और उनकी दस्वी खासियत है उनका बहतरीन वक्त होना पीम जब संसद में बोलते हैं तो विपक्ष की बोलती बंद हो जाती है मोदी लोगों को अपने भाशन से बांधे रखने में काम्याब रहते हैं वो कही घंटे तक बिना रुके बोलते हैं और उनकी कही गई बातों में कोई ऐसी बात नहीं होती जो उनको हसी का पात्र बनाए दूसरी तरफ अगर विपक्षी नेताओं की बात करें तो कोई ऐसा नेता नहीं है जो लोगों को अपने भाशन में बांधे रखने की ताकत रखता हो तो मोदी की ये दस खासियत ही उन्हें नरिंद्र मोदी बनाती है आग की इस पर क्या रहा है हमें कॉमेंट करके जरूर बताइए तो फिलाल की इस खबर में बस इतना ही बाकी खबरों के लिए देखते रहें श्रेष्ट भारत